हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जो बीएड की जो सीटें बची हुई हैं उसके लिए दोबारा काउंसलिंग हो रहा है, तो कितनी सीटें बची हैं और कब से काउंसलिंग होगी इसके बारे में हम पूरी डिटेल जानकारी रखेंगे और कौन से लोग दोबारा इसमें रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं या दोबारा काउंसलिंग करा सकते हैं, तो इसके बारे में चलिए हम पूरी जानकारी आपको देंगे। जैसा आपकी है आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा, बीएड इकतीस हज़ार खाली सीटों पर आज से निजी कॉलेज देंगे दाखिला। तो कितने सीटें खाली हैं? इकतीस हज़ार सीटें अभी बीएड के लिए खाली हैं। चलिए, रुहेलखंड विश्वविद्यालय करेगा निगरानी, खाली सीटों की सूची जारी। सूची भी जारी हो चुकी है किस कॉलेज में कितनी सीटें खाली हैं। चलिए देखिए, बीएड की काउंसलिंग के बाद खाली बची इकतीस हज़ार सीटों पर बारह से चौदह जुलाई तक निजी कॉलेज खुद एडमिशन ले सकेंगे। सीटें कितनी हैं? इकतीस हज़ार खाली हैं। और कब से कब होगा? बारह को भी आपका होगा, तेरह को भी होगा और चौदह को भी होगा आपका एडमिशन होगा। अभी मैं बात करूँ कौन से लोग एडमिशन ले सकते हैं, इस बारे में रुहेलखंड विश्वविद्यालय ने दिशा निर्देश जारी भी कर दिया है। बीएड की राज्य स्तरीय प्रवेश परीक्षा के बाद तीन चरणों की तीन चरणों में आपकी काउंसलिंग हुई है। उसके बाद जो सीटें बची उसके बाद भी इकतीस हज़ार सीटें बच चुकी हैं। तीन चरणों की काउंसलिंग पूरी हो चुकी है। इसके बाद इकतीस हज़ार सीटें खाली बची हुई हैं। इन पर बारह, तेरह और चौदह जुलाई को स्वयं वित्त पोषित कॉलेज सीधे एडमिशन ले सकेंगे। लेकिन इसके लिए ऐसे नहीं है कि डायरेक्ट आप किसी भी कोई भी स्टूडेंट जाके एडमिशन ले सकता है। इसके लिए भी कई कंडीशन है। अब कंडीशन क्या है, कंडीशन के बारे में आप बहुत ही ध्यान से रखिएगा, वरना बाद में कहेंगे कि सर हमने ये, ये हमारा नहीं हो रहा है, हमने गया था, हमको कह रहे नहीं होगा तुम्हारा, तो यही समझना होगा यहाँ पे। इसके लिए कुछ शर्तें लगाई गई हैं। पहला है कि सीधे प्रवेश उन्हीं अभ्यर्थियों को हो सकेगा जिन्होंने रैंक प्राप्त किया। जैसे पेपर आप दिए हैं तभी आपका होगा, ये नहीं कि किसी भी तरह से आज चले भैया आज हमको भी लिखवाना बीएड में, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। जिन्होंने पेपर दिया उनकी कोई रैंक ना कोई ना कोई रैंक आई होगी, चाहे कम हो चाहे अधिक, उनकी कोई ना कोई रैंक मिली होगी, वही लोग एडमिशन ले सकते हैं। और काउंसलिंग के किसी भी राउंड में हिस्सा न लिया, आप समझ सकते हैं ये भी चीज़ कहा गया कि आपकी रैंक आपका अधिक है, सीधे सीधे रैंक आपका अधिक है, लेकिन आपने किसी भी राउंड में कह सकते हैं कि काउंसलिंग नहीं कराया, वो लोग इसमें कर सकते हैं। और कौन से लोग कर सकते हैं। इसके अलावा जिन अभ्यर्थियों ने काउंसलिंग में हिस्सा लिया लेकिन कॉलेज नहीं मिल सका, होता है ना कि आपने कल कम कॉलेज को कह सकते हैं कि चॉइस किया, इसके कारण से भी आपको कॉलेज नहीं मिला, या आपके बहुत अधिक रैंक था इसके कारण आपको कॉलेज नहीं मिला, या फिर कॉलेज मिला लेकिन किसी कारण से फीस नहीं जमा कर, और कुछ लोगों को कॉलेज अच्छा मिला था लेकिन उनकी फ़ीस तैयार नहीं थी समय के अंदर, इसलिए उन्होंने फीस नहीं जमा किया, तो उनको भी इसमें मौका। अब देखिए मैं एक बार पूरे को एक बार समझा कि किसको किसको मौका मिला। सबसे पहले उनको मौका मिलेगा जिन्होंने कभी भी रजिस्ट्रेशन तीनों चरणों में कभी भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया था, उनको मिलेगा।
दूसरा उनको मिलेगा कि जिसको कि कह सकते हैं कि कोई कॉलेज की तीनों चरणों में कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था। तीसरा है कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने कह सकते हैं कि जिनको कॉलेज तो अलॉट हो चुका था लेकिन किसी कारण से उन्होंने फीस नहीं पे की, वो लोग भी इसमें कह सकते हैं कि एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा जो भी स्टूडेंट है वो एडमिशन नहीं ले सकते हैं। फीस जमा करने के बाद या शून्य फीस पर एडमिशन पाने वाले अभ्यर्थी को कॉलेज बदलने का कोई मौका नहीं मिलेगा। इसमें कह सकते हैं कि कोई भी कॉलेज जो आपको अलॉट किया जाएगा वही आपको लेना होगा, इससे अपने मनमानी नहीं करना होगा। अगर आपको कह सकते हैं कि जैसे फर्स्ट राउंड में आप अपने हिसाब से कॉलेज को बदल, लेकिन इसमें आपकी मनमानी नहीं चलेगी। जो कॉलेज रहेगा वो शो करेगा, उसमें आपको कोई मिलेगा उसी में से आपको लेना होगा। ये नहीं कि ये कॉलेज हमको चाहिए वो कॉलेज चाहिए। चलिए एक चीज़ और इसी से रिलेटेड आया है कि जो आपके होता है ना कि जनरल में ईडब्ल्यूएस वाले आते हैं, उनके लिए भी कहा गया कि अगर ये लागू हो जाता है तो उनको कम से कम बीस हज़ार सीटों की वृद्धि हो जाएगी, जिससे ईडब्ल्यूएस के जो कैटेगरी के लोग आते हैं सभी को फ़ायदा हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे दिया भी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसके बारे में हम जानेंगे। गरीब सवर्णों को मिला, मिल सकता है आरक्षण। बीएड में गरीब सवर्णों को आरक्षण देने का सुगबुगाहट शुरू हो चुकी है। WhatsApp पर शासन का एक आदेश वायरल हो रहा है, लेकिन रुहेलखंड विश्वविद्यालय अधिकृत आदेश का इंतजार कर रहा है। अगर यह आदेश लागू हुआ तो गरीब सवर्णों के लिए बीएड में करीब बीस हज़ार सीटें बढ़ सकती हैं। अभी बस ऐसे फेक न्यूज़ की तरह आ रहा है, अगर सरकार मान जाती है तो उसी का इंतजार कर रहा है। कौन इंतजार कर रहा है? रुहेलखंड विश्वविद्यालय। अगर सरकार से आदेश कोई आता है तो ये विश्वविद्यालय भी मान लेगा, जिससे बीस हज़ार सीटें बढ़ जाएंगी। और किसके लिए? सिर्फ गरीब, गरीब जो स्वर्ण होते हैं, समझ में आ रहा है ना, आर्थिक रूप से कमज़ोर होते हैं, उनके लिए ये मिल जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, इस बार बीएड की प्रवेश परीक्षा में पाँच लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी शामिल हुए थे। करीब सवा दो लाख सीटों पर अब तक एक लाख पंचानवे हज़ार के आसपास सीटें भर चुकी हैं। बीएड में गरीब सवर्णों के आरक्षण देने की प्रक्रिया के दौरान शासन से स्थिति स्पष्ट नहीं हुई, जिसके चलते बीएड कॉलेज में न तो कह सकते हैं कि सीटें यहाँ पे देखिए दिया सीटें बढ़ी हैं और न ही इसे लागू किया गया है। अब फिर से भी भी है कि अब फिर से बीएड में भी स्वर्ण आरक्षण लागू होने की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। WhatsApp पे वायरल एक आदेश में शासन द्वारा इसे लागू करने की बात कही गई है। तो यहाँ पे आपको देखिए पूरा दिया है, वही चीज़ दिया है कि मगर अगर N C T E national council for teacher educational ने अब तक कोई आदेश न होने के चलते अनिश्चय की स्थिति भी है। अब जैसे ही वो इंतजार करें कि सरकार जैसे लागू करे वैसे ये सीटें बढ़ा के और जो कह सकते हैं जिन कह सकते स्टूडेंट चाहे वो जनरल कैटेगरी के हैं उनको अगर ऐसा सीटें नहीं मिलती है तो सीटें ऐसा प्राप्त कर सकते। तो ये थी हमारी बीएड के लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ की आज से आपकी डायरेक्ट एडमिशन होने का चांस आ चुका है। बारह, तेरह, चौदह इसमें से किसी भी दिन आप जाके एडमिशन करा सकते हैं। तो इसी तरह से न्यू न्यू अपडेट जानने के लिए आज ही KLD CLASSES को Subscribe करिए और इस इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे आपके दोस्त जो अभी इसके बारे में नहीं जान रहे हैं कि क्या है, क्या प्रक्रिया है और कब से हो रहा है, तो इसके बारे में वो जान लें। इसी तरह से आप डेली KLD CLASSE में बने रहिए। KLD CLASSE में बने आप सभी दोस्तों को KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।